गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा एक जनरल टॉपिक के बारे में जिसकी जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए। आप लगातार सुनते हैं कि हमारे एक दोस्त को ANGINA हो गया, हमारे एक चाचा को ANGINA हो गया, हमारे एक एम्प्लॉय जो हमारे कंपनी में काम करता था उसको ANGINA हो गया। ANGINA शब्द आपके सामने कई बार आता है, लेकिन ANGINA के बारे में साइंटिफिकली आपको समझना है कि ANGINA वास्तव में क्या होता है। ANGINA अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इसे ANGINA पेक्टोरिस भी कहते हैं साइंस की भाषा में, इसको इस्चेमिक चेस्ट पेन भी कहते हैं साइंस की भाषा में। तो ये दोनों नाम से जाना जाता है। Now ANGINA वास्तव में क्या होता है? जब मैं ANGINA की बात करता हूं तो मैं चेस्ट पेन की बात करता हूं। ये इस चीज का इंडिकेशन है कि आपके जो हार्ट की मांसपेशियां हैं उनको एडिक्वेट मात्रा में ब्लड की सप्लाई नहीं मिल रही है। अगर आपके हार्ट की जो मांसपेशियां हैं या हार्ट को एडिक्वेट मात्रा में ब्लड सप्लाई नहीं मिलेगी तो ये बात बिल्कुल सही है कि चेस्ट में पेन आएगा। और ये चेस्ट पेन कभी इतनी तेज होता है कि आपको ये लगता है कहीं heart attack तो नहीं हो गया है। आपको प्रेशर महसूस होगा चेस्ट के ऊपर, आपको लगेगा जैसे एक जो है 5 किलो का वजन रख दिया गया है, या कभी-कभी चेस्ट में एक स्क्वीजिंग का सेंसेशन आएगा जो ANGINA में कभी-कभी आता है। ना जहां तक ANGINA की बात है, ये बात बिल्कुल सही है कि ये हार्ट की बीमारी का प्रॉब्लम है या हार्ट की बीमारी का संकेत है। जब भी कोई भी जो कोरोनरी आर्टरीज होती हैं या हार्ट के मांसपेशियों को सप्लाई करने वाली जो खून की नसें होती हैं या धमनियां होती हैं, उनमें कोई भी रुकावट आएगी, अगर कोई भी रुकावट आएगी तो आपकी जो हाथ, जो हार्ट की मांसपेशी है उसको ब्लड की सप्लाई कम होगी। ब्लड की सप्लाई कम होगी तो उसको ऑक्सीजन कम मिलेगी, उसको ऑक्सीजन कम मिलेगी तो उससे दर्द आएगा। जो हार्ट के मसल्स हैं, अगर ऑक्सीजन नहीं मिलने से दर्द आता है, वास्तव में इसे ANGINA के नाम से जाना जाता है। नो, जहां तक ANGINA की सवाल है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो ये है कि बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। यानी ANGINA आया, ये 30 सेकंड रह सकता है, 45 सेकंड रह सकता है, 1 मिनट रह सकता है, बट बाय एंड लार्ज 1 minute में ये खत्म हो जाता है, ज्यादा देर तक नहीं चलता है। लेकिन ये बात सही है कि वो आधा मिनट 1 मिनट के लिए भी आए तो भी ये इंडिकेट करता है कि आपके हार्ट में कुछ प्रॉब्लम है, और ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप ये फाइंड आउट करें कि हार्ट में प्रॉब्लम क्या है, सो that इसको अगर आप करेक्ट करेंगे तो heart attack आने की संभावना कम हो जाएगी। नाउ अगर आप इसे इन्वेस्टिगेट कराते हैं, आप अपने डॉक्टर को दिखाते हैं, वो जांच करके देखते हैं कि आपको ANGINA है, तो by and large most of the patients सिर्फ लाइफस्टाइल चेंज करने से, इन कुछ मेडिकेशन से आपकी जो प्रॉब्लम है वो काफी सेटल हो जाती है या कंट्रोल हो जाती है। कभी ऐसा होता है कि प्रॉब्लम अगर सीरियस है एंड बार-बार आपको ANGINA आ रहा है तो आपको कभी एंजियोप्लास्टी करानी पड़ जाती है एंड रेयरली कभी-कभी आपको बाईपास सर्जरी भी करानी पड़ जाती है। नाउ क्या ANGINA ही heart attack है? ये बहुत क्वेश्चंस में आई मीन लोगों के मन में रहता है कि ANGINA ही heart attack है या आपको छोटा एक heart attack हो गया है। देखिए, ANGINA और heart attack ये दो बिल्कुल अलग-अलग चीजें हैं। जब मैं heart attack की बात करता हूं, इसका मतलब यह है कि आपके हार्ट की जो मसल्स हैं उनको जो सप्लाई करने वाला जो ब्लड है, जो ब्लड वेसल है या कोरोनरी आर्टरीज हैं, उनमें कुछ गड़बड़ हुई जिसके चलते हार्ट की मांसपेशियों को जो खून की सप्लाई है वो कम हुई, कम हुई, कम हुई और बंद हो गई। इसका मतलब यह है कि आपके हार्ट की जो मांसपेशियां हैं उसको वास्तव में खून की सप्लाई लगभग बंद हो जाती है। यह heart attack है। जब खून की सप्लाई बंद हो जाएगी इसका मतलब है कि मांसपेशियों को ब्लड नहीं मिलेगा। अगर मांसपेशियों को ब्लड नहीं मिलेगा तो over a period of time ये जो मांसपेशियां हैं इनके डैमेज होने का, मरने का डर रहता है, तो ये डाई हो जाती हैं। अगर ऐसा होगा तो हार्ट में परमानेंट डैमेज हो जाता है। तो heart attack में जो कोरोनरी आर्टरीज है वो ब्लॉक हुई तो खून की सप्लाई मांसपेशियों को बंद हुई, तो उसको ऑक्सीजन मिलना बंद हुआ, तो मांसपेशी परमानेंटली डैमेज हो गई। ये heart attack है। और अगर हम ANGINA की बात करें तो जो ब्लड की सप्लाई वो कम हुई लेकिन over a period of time recover भी हो गई। ये जो कम हुई हार्ट की सप्लाई, हार्ट में जो ब्लड की सप्लाई है, तो जो मांसपेशी है उसको टेम्परेरी ऑक्सीजन कम तो मिली लेकिन उसमें कोई परमानेंट डैमेज नहीं हुआ। चूंकि परमानेंट डैमेज नहीं हुआ तो इसलिए अगर आप ट्रीटमेंट कराएं तो आपका हार्ट पूरी तरह से सुरक्षित होने की संभावना है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो angina is a very common problem. जो हार्ट की जितनी बीमारियां हैं वो सबसे पहले ANGINA के रूप में ही सामने आती हैं। आपको ANGINA की सिम्टम्स को पहचानने की जरूरत है, आपको ANGINA के कारण समझने की जरूरत है, और अगर ANGINA आ रहा है तो आपको डॉक्टर को तुरंत दिखाने की जरूरत है ताकि इसके करेक्टिव मेजर्स लिए जा सकें एंड इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जा सके। तो इन जनरल ANGINA को समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं Dr. V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.